Hello students, class ninth NCERT science में चैप्टर नंबर है नाइन, बल तथा गति के नियम, force and law of motion के अभ्यास के जितने भी प्रश्न हैं सभी को हल करेंगे। तो चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। तो देखिए प्रश्न क्रमांक पहला क्या है, कोई वस्तु शून्य बाह्य असंतुलित बल अनुभव करती है, क्या किसी भी वस्तु के लिए अशून्य वेग से गति करना संभव है? यदि हाँ तो वस्तु की वेग के परिमाण एवं दिशा पर लगने वाले शर्तों का उल्लेख करें और यदि नहीं तो कारण स्पष्ट करें। इस प्रश्न का मतलब आपको क्या समझ में आया कि कोई वस्तु है और उस पर बाहरी असंतुलित बल लगाया जा रहा है, लेकिन उस बल का मान कितना है, शून्य है। ठीक है, यानी बल ना लगाने के बराबर है, क्योंकि शून्य बाह्य असंतुलित बल लग रहा है वस्तु पर, तो वस्तु में वेग में यानी उस तो वस्तु के वेग में कोई परिवर्तन नहीं होगा। क्या किसी वस्तु के लिए अशून्य वेग से गति करना संभव है? जी बिल्कुल संभव है। जब बाहरी बल असंतुलित है, उसका मान शून्य है, तो वेग भी, वेग का मान भी नहीं बदलेगा, वही रहेगा। यानी जिस वेग से कोई वस्तु गति कर रही है तो उसी वेग से गति कर रही होगी, न्यूटन के गति के प्रथम नियम से, यानी जड़त्व के नियम से। ठीक है, और यदि हाँ तो वस्तु के वेग के परिमाण एवं दिशा में लगने वाले शर्तों का उल्लेख करें, यानी क्या शर्तें होंगी वो बताना है, और यदि नहीं तो कारण स्पष्ट करना है। तो आइए इसका आंसर करते हैं, काफ़ी आसान सवाल। तो देखिए हम इसका आंसर ऐसे करेंगे, हाँ निम्नलिखित स्थितियों में यह संभव है। हाँ यह संभव है कि कोई वस्तु अशून्य वेग से गति कर सकती है जब उस पर शून्य बाह्य असंतुलित बल लगता हो, यानी कार्यरत हो, उस बल का मान कितना हो, शून्य हो और वो असंतुलित हो। ठीक है, यानी बल न लगने के बराबर है। वस्तु के वेग के परिमाण एवं दिशा में कोई परिवर्तन नहीं होगा, अर्थात वस्तु एक समान वेग से जिस दिशा में चल रही है उसी दिशा में चलती रहेगी। न्यूटन के गति के प्रथम नियम कहें या जड़त्व के नियम से वेग में और दिशा में कोई परिवर्तन नहीं होगा, वो अपनी पूर्व की अवस्था बनाए रखेंगी, क्योंकि जो बल लग रहा है उसका परिणामी मान शून्य है। ठीक है, तो यही आपका फाइनली इसका आंसर हो जाता है। इसके बाद देखिए दूसरा क्या है, जब किसी छड़ी से एक दरी यानी कारपेट को यानी चटाई को पीटा जाता है तो धूल के कण बाहर आ जाते हैं, ये स्पष्ट करना है इसका कारण क्या है। तो धूल के कणों का बाहर आना ये जो है ये जड़त्व के नियम के कारण ही होता है। जब छड़ी से एक दरी को पीटा जाता है तो दरी पर लगने वाले बल के कारण दरी क्या होती है, गतिशील हो जाती है, लेकिन धूल के कण जड़त्व के कारण अपनी विरामावस्था में रहते हैं और वो अपनी अवस्था को बनाए रखना चाहते हैं जड़त्व के नियम के अनुसार। ठीक है, तो परिणाम स्वरूप क्या होता है कि वो नीचे गिर जाते हैं, अर्थात बाहर आ जाते हैं। तो ये समझ में आ गया कि दरी को जब पीटा जाता है तो दरी क्या होती है, गतिशील हो जाती है, और जो कण होते हैं धूल वो विराम में रहते हैं और अपनी विराम की अवस्था को बनाए रखना चाहते हैं, इसीलिए वो बाहर आ जाते हैं। इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक तीसरा, बस की छत पर रखे सामान को रस, रस्सी से क्यों बांधा जाता है?
तो इसका आंसर काफ़ी सिंपल है, गिरने से बचाने हेतु, लेकिन हमें एक्सप्लेन भी करना है अच्छे से, ठीक है। तो बस पे सामान रखा जाता है तो गिरने की दो अवस्थाएँ, दो स्थितियाँ यहाँ पे शामिल हैं। जब बस खुलती है तो सामान पीछे की तरफ, अब जब बस रुकती है तो सामान आगे की तरफ गिर जाता है। तो हमें यहाँ पे दोनों स्थितियों में एक्सप्लेन करना है और तब जाके बताना है कि गिरने के, के बचाने हेतु, ठीक है। तो आइए इसका आंसर करते हैं। तो सबसे पहले आपको ध्यान से समझना है, बस के गतिमान होने पर, यानी बस जब चालू होती है, वो चलती है, तो बस की छत पे जो रखा सामान है वो भी क्या है, वो गतिमान रहेगा, अर्थात गति में आ जाएगा। तो गति के जड़त्व के कारण बस जब रुकेगी तो सामान भी अपनी गति की अवस्था बनाए रखेगा। गति की अवस्था को वो गति के जड़त्व के कारण, यानी जड़त्व के नियम के अनुसार वो अपनी गति की अवस्था को बनाए रखने चाहेगा और बस तो रुक गई है, इसलिए वो आगे की तरफ गिर जाएगा, ठीक है। अब दूसरी स्थिति में देखिए, बस जब चलेगी, यानी रुकी हुई बस बस अचानक चलेगी तो सामान जो है वो पहले रुका हुआ था तो वो हमेशा रुका हुआ रहना चाहेगा, तो बस तो गति में आ गई, ठीक है, तो सामान पीछे की तरफ गिर जाएगा। तो सामान जड़त्व के कारण विराम में रहना चाहेगा और पीछे की तरफ गिर पड़ेगा, अतः गिरने से बचाने हेतु उसे बांध कर रखा जाता है, ठीक है। तो ये आपको पूरा लिखना है ताकि अच्छे से एक्सप्लेन हो जाए। तो इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक चार क्या है। किसी बल्लेबाज द्वारा क्रिकेट की गेंद को मारने पर गेंद जमीन पर लुढ़कती है, कुछ दूरी चलने के पश्चात गेंद रुक जाती है, गेंद रुकने के लिए धीमी होती है क्योंकि। तो क्या समझ में आया? यहाँ पे एक बल्लेबाज है जो बल्ले से गेंद को मारता है और गेंद कुछ दूरी चलती है और रुक जाती है, तो रुकने का कारण हमें बताना है, यानी सही विकल्प का हमें चयन करना है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। कैसे होगा, देखिए क्या है, गेंद पर गति की दिशा के विपरीत एक बल कार्य कर रहा है, तो गति की दिशा के विपरीत कौन सा बल कार्य करता है, वो कहलाता है घर्षण बल, ठीक है। तो जिसके कारण गेंद कुछ दूरी चलने के बाद घर्षण बल लग रहा है गति की दिशा के विपरीत, जिसके कारण गेंद रुक जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो गया। पांचवा प्रश्न क्या है, एक ट्रक विरामावस्था से किसी पहाड़ी के नीचे की ओर नियत त्वरण से, ठीक है, पहाड़ी के नीचे की ओर नियत त्वरण से लुढ़कना शुरू करता है। तो हम यहाँ पे देखिए जो मान दिए गए हैं उसको समझ लेते हैं। एक ट्रक विरामावस्था में है, यानी उसका प्रारंभिक वेग शून्य हो गया, किसी पहाड़ी से नीचे की ओर नियत त्वरण से लुढ़कना शुरू करती है, त्वरण फिक्स है, या 20 सेकंड में, यानी समय कितना है 20 सेकंड है, 400 मीटर यानी दूरी हो गई, दूरी तय करता है, तो इसका त्वरण ज्ञात करना है। हमें क्या ज्ञात करना है, त्वरण ज्ञात करना है। अगर द्रव्यमान, किसका द्रव्यमान, ट्रक का द्रव्यमान 7 टन है, तो इस पर लगने वाले बल की गणना करना है, यानी ट्रक पर कितना बल कार्य कर रहा है।
तो यहाँ पे साठ टन है तो हमें केजी में बदलना है, तो एक टन एक हज़ार के जी, तो साठ टन कितना होगा, सात हज़ार के जी हो गया। तो सबसे पहले हमें क्या निकालना है, हमें इस सवाल में त्वरण निकालना है और बल की गणना करना है जो ट्रक पर लग रहा है, ठीक है। तो दिया गया मान पहले हम लोग लिख लेते हैं। सवाल में जो मान दिए गए हैं हम यहाँ पे लिखेंगे। देखिए, प्रारंभिक वेग विरामावस्था में शून्य हो गया, समय 20 सेकंड है, एस यानी दूरी कितनी है, विस्थापन 400 मीटर दूरी तय करती है, और ट्रक का वजन कितना है टन में है, यानी हम केजी में बदलेंगे, यानी एस एम इसे डिनोट किया जाता है सा, सात हज़ार के जी। हमें त्वरण ज्ञात करना है और फोर्स यानी बल ज्ञात करना है। तो यहाँ पे समझिए हम कैसे ज्ञात करेंगे। सबसे पहले हम ए ज्ञात करेंगे, ठीक है, क्योंकि बिना ए ज्ञात किए, बिना त्वरण ज्ञात किए हम बल नहीं निकाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि बल का फॉर्मूला क्या होता है, F equal to M A. यहाँ पे त्वरण की आवश्यकता है तो पहले त्वरण ज्ञात करना होगा। एम तो यहाँ पे दिया गया है सात हज़ार, ठीक है, तो त्वरण ज्ञात करना होगा। तो किस फॉर्मूले से ज्ञात करना होगा, तो हम प्रयोग में लाएंगे गति के समीकरण, यानी गति के समीकरण दूसरा U T plus one by, ये गति का जो दूसरा समीकरण है S equal to U T plus half A T square से हम ज्ञात करेंगे, ठीक है। क्यों, देखिए यहाँ भी ये है और यहाँ भी ये है, ठीक है, हम इससे ज्ञात करेंगे क्योंकि यहाँ पे एस का मान दिया गया है और यहाँ पे प्रारंभिक वेग और टी भी दिया गया है, ठीक है। तो आइए इसको हम लोग प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे समझिए गति के दूसरे समीकरण से एस, एस का मान कितना है 400 मीटर, ठीक है, दूरी तय करती है। यू प्रारंभिक वेग क्या हमारा शून्य है, समय कितना है, समय है 20 सेकंड, तो 20 हो गया। वन बाई दो हाफ ए हमें त्वरण तो ज्ञात करना है, समय फिर वही हो गया 20 सेकंड, तो 20 का स्क्वायर हो गए। यहाँ पे 400 ज्यों के त्यों अभी, और ये पूरा देखिए क्या हो गया, शून्य हो गया, प्लस वन बाई दो हम ज्यों के त्यों लिखते हैं। यहाँ पे देखिए 400 यह गुना ए से होगा, तो ये होगा 400 ए, ठीक है। अब यहाँ पे समझिए आप, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे 400 है, तो ऊपर का गुणा ऊपर वाले के साथ, तो ये कितना होगा, ये होगा 400 ए बटे में दो, ठीक है। तो हम इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, कितने बार में जाएगा, तो ये 200 से जाएगा, तो 400 इक्वल टू दो सौ ए, यहाँ पे ए का मान निकालेंगे, ये गुणा में है तो इस तरह भाग में आ जाएगी, तो ए का मान निकल के आ गया 400 बटे दो सौ, यानी ये कितना हो गया दो बार में, तो ए हमारा निकल के आ गया दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ये त्वरण निकल के आ गया। तो त्वरण तो हमारा प्राप्त हो गया दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अब इसके बाद क्या निकालना है, ट्रक पे जो बल लग रहा है तो ट्रक का बल हम निकालेंगे।
एफ इक्वल टू कितना, एम इंटू ए। तो एफ इक्वल टू एम का मान कितना है, तो एम का मान दिया गया है सात हज़ार, सात हज़ार के जी। त्वरण हमने अभी निकाला दो, ठीक है, तो कितना हो गए, ये हो गया चौदह हज़ार, चौदह हज़ार न्यूटन, ठीक है, समझ में आ गया। तो इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक छः, एक के जी द्रव्यमान के एक पत्थर को 20 मीटर प्रति सेकंड के वेग से झील में जमी हुई सतह पर फेंका जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हम समझते हैं जो मान दिए गए हैं, पत्थर का द्रव्यमान कितना है एम वन के जी, और एक पत्थर को 20 मीटर प्रति वेग से फेंका जाता है, 20 मीटर प्रति सेकंड के वेग से जमी हुई सतह फेंका जाता है, तो प्रारंभिक वेग हो गया 20। पत्थर 20 50 मीटर दूरी तय करता है, यानी एस का मान भी है 50 मीटर। तर दूरी तरने के बाद रुक जाता है, यानी अंतिम वेग हो गया शून्य, क्योंकि यहाँ पे रुक जाता है कहा गया है। पत्थर और बर्फ के बीच लगने वाले घर्षण बल की गणना करें, यानी एफ का मान हमें निकालना है। तो एफ का मान जब हम निकालेंगे, यानी F equal to M into A, तो यहाँ पे त्वरण चाहिए, लेकिन त्वरण तो नहीं दिया गया है। पहला काम हमारा होगा त्वरण ज्ञात करना, और इसके बाद हम एफ का मान निकालेंगे, क्योंकि एम का मान दिया गया है। एम का मान कितना है, वन के जी। तो सबसे पहले हम लिखेंगे दिया गया मान, पत्थर का द्रव्यमान वन के जी है, ठीक है। प्रारंभिक वेग फेंका जाता है मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। अंतिम वेग रुक जाता है तो हो गया v इक्वल टू जीरो। और देखिए विस्थापन यानी दूरी कितनी है, तो 50 मीटर है। हमें एफ निकालना है, बल ज्ञात करना है, ठीक है। तो कैसे ज्ञात करें, हमें त्वरण ज्ञात करना है। ए का मान हम ज्ञात करेंगे तो गति के कौन से फार्मूले प्रयोग करें हम, तो हम ये तीसरा फार्मूला प्रयोग करें, क्योंकि यहाँ पे अंतिम वेग दिया गया है, ठीक है। और इसके पहले सवाल में हमने दूसरा प्रयोग किया था, लेकिन यहाँ पे हम तीसरा करेंगे क्योंकि अंतिम वेग भी दिया गया है, प्रारंभिक वेग भी दिया गया है, ठीक है, और ये दूरी भी दिया गया है, तो ये हमें ज्ञात करना है। तो इस तीसरे गति के फॉर्मूले से हम प्रयोग करेंगे, ठीक है, ऐसे v square equal to U square plus दो एस। तो वी का मान कितना है, तो ये हो गया, देखिए अंतिम वेग है शून्य स्क्वायर, यू प्रारंभिक पे कितना है बीस, तो बीस का स्क्वायर हो गए प्लस दो, ए तो हमें ज्ञात करना है, और ये कितना दिया गया है पचास दिया गया है, तो ये शून्य हो गया, इसका कोई मतलब नहीं। और यहाँ पे ये हो गया चार सौ प्लस पचास दूनी सौ, सौ ए हो गया। तो यहाँ पे देखिए ये सौ ए हो गया, चार सौ का हम इस तरफ लाएंगे तो माइनस में आ जाएगा, तो माइनस का चार सौ हो गया। और यहाँ पे कितना बचा, यहाँ पे एक सिंगल बचा सौ ए। ए का मान निकालेंगे, ये गुणा में है तो इस तरफ भाग में आ जाएगी, तो ए इक्वल टू हो गया हमारा माइनस का चार सौ बटे सौ चार बार में, तो ए का मान निकल के आ गया माइनस का चार, ठीक है। तो चार ये कितना आ गया, चार ऐसे लिखेंगे हम, ए इक्वल टू माइनस का चार मीटर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो माइनस दिखा रहा है कि त्वरण अवमंदन हो रहा है, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या निकालना है हमें, हमें बल निकालना है। तो एफ का formula F into M into A, F equal to M into A हो गया। तो एफ एम का मान कितना है, वन है, और ए हमने अभी निकाला माइनस का चार, तो एफ इक्वल टू माइनस का चार न्यूटन। तो ये बल भी माइनस में आ गया। इसका मतलब क्या है, क्योंकि बल जो है गति की विपरीत दिशा में कार्य कर रहा है, यानी वो घर्षण बल यहाँ पे है, तो घर्षण की गति के विपरीत दिशा में है, इसलिए ये माइनस में हो गया। त्वरण भी माइनस में और ये बल भी माइनस में। इसके बाद देखिए आगे बढ़ते हुए सातवां प्रश्न क्या है, एक आठ हज़ार के जी द्रव्यमान का रेल इंजन प्रति दो हज़ार के जी द्रव्यमान वाले पाँच डिब्बों की सीधी पटरी पर खींचता है। यदि इंजन चालीस हज़ार न्यूटन बल आरोपित करता है तथा पटरी कितना पाँच हज़ार न्यूटन बल न्यूटन का घर्षण बल लगाती है, तो ज्ञात करना है। तो हमें यहाँ पे तीन प्रश्न दिया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे समझिए जो मान दिए गए हैं, तो इंजन का द्रव्यमान आठ हज़ार के जी है और रेल इंजन प्रति दो हज़ार के जी द्रव्यमान वाले पाँच डिब्बों को सीधे पटरी पर खींचता है। तो डिब्बों का द्रव्यमान कितना हो गया, पाँच डिब्बे हैं और एक का दो हज़ार है, तो पाँच का कितना हो गया, दस हज़ार हो गया। ठीक है, डिब्बे का दस हज़ार और इंजन का आठ हज़ार। टोटल द्रव्यमान कितना हो गया, टोटल हो गया इंजन और इंजन और बोगी सहित कितना हो गया, अठारह हज़ार हो गया। तो देखिए नेट त्वरण का मतलब होता है, नेट त्वरण बल हमें याद करना है, तो इंजन द्वारा आरोपित बल माइनस पटरी द्वारा जो घर्षण बल लगाया जाता है गति की विपरीत दिशा में, उसको माइनस कर देंगे। तो चालीस हज़ार में पाँच हज़ार माइनस कर देंगे तो पैंतीस हज़ार न्यूटन आ जाएगा। इससे पहले पहला प्रश्न हल करते हैं, नेट त्वरण बल। तो नेट त्वरण बल ऐसे ज्ञात करेंगे, नेट त्वरण बल इंजन द्वारा आरोपित बल माइनस पटरी के घर्षण बल। तो इंजन द्वारा कितना है, चालीस हज़ार न्यूटन है, और पटरी द्वारा पाँच हज़ार है, तो माइनस हो गया, तो पैंतीस हज़ार न्यूटन बना गया। ठीक है, अब दूसरा रेल का त्वरण, तो रेल का त्वरण हम ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पे समझिए रेल का त्वरण, तो सबसे पहले हमें द्रव्यमान निकालना होगा। ठीक है, क्योंकि F equal to M A होता है, तो यहाँ से हम ए का मान निकालेंगे, यही है रेल का त्वरण। तो m चला जाएगा इस तरफ गुणा वाली संख्या भाग में। तो पहले हम द्रव्यमान निकालेंगे, रेल का कुल द्रव्यमान आठ हज़ार इंजन का और पट और बोगी का एक का दो हज़ार है, तो पाँच बोगियाँ हैं, तो आठ हज़ार प्लस दस हज़ार अठारह हज़ार के जी। तो अब फार्मूला प्रयोग करते हैं F equal to M A, यहाँ से हम ए निकालेंगे, ये गुणा वाली संख्या बटे में आ गई, F A equal to F बटे एम। तो बल कितना है, अभी हमने देखा बल है पैंतीस सौ न्यूटन बल है। ठीक है, तो पैंतीस सौ न्यूटन बल और एम द्रव्यमान कितना है, अठारह हज़ार के जी। ठीक है, जीरो से जीरो कैंसिल आउट, तो ये भाग करने पर पैंतीस में अठारह से one point nine four four metre प्रति सेकंड स्क्वायर, ये आ गया क्या, त्वरण आ गया। ठीक है, अब इसके बाद देखिए सी नंबर में क्या है, डिब्बे ए द्वारा डिब्बे दो पर आरोपित बल। तो आरोपित बल का मतलब F equal to M A, ठीक है, डिब्बे ए द्वारा डिब्बे दो पर आरोपित बल F equal to M A. तो एक डिब्बे का कितना बल लगाता है, दो हज़ार, और त्वरण हमने अभी निकाला, ठीक, वन पॉइंट नाइन।
तो गुणा करने में कितना, अड़तीस सौ। कैसे देखिए, यहाँ पे दो हज़ार इंटू यहाँ पे पॉइंट हटाएंगे तो बटे में दस, तो एक कैंसिल हो गया, दो सौ में उन्नीस से गुणा होगा तो कितना आ जाएगा, अड़तीस सौ, ये न्यूटन आ गया। ठीक है, ये समझ में आ गया आपको। इसके बाद आठवां प्रश्न देखिए, एक गाड़ी का द्रव्यमान 1500 केजी है, यदि गाड़ी को 1.7 मीटर प्रति सेकंड के ऋणात्मक त्वरण अवमंदन के साथ विरामावस्था में लाना है तो गाड़ी द्वारा सड़क पर बीच घर्षण बल कितना होगा, यानी एफ का मान निकालना है। तो एफ का फॉर्मूला क्या होता है, F equal to M into A. तो सबसे पहले देखिए गाड़ी का द्रव्यमान कितना दिया गया है, तो ऐसे समझिए गाड़ी का द्रव्यमान एम पंद्रह सौ के जी, त्वरण देखिए 1.7 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, यहाँ पे अवमंदन की बात की गई है इसलिए माइनस में हो जाएगा। तो बल का गणना करना है हमें, तो बल की गणना करना है F equal to M A, M का मान कितना है, देखिए एफ इक्वल टू एम का मान है 1500 और ए का मान है माइनस वन पॉइंट सात, पॉइंट हटेगा तो आ जाएगा 10, तो एक से कैंसिल आउट, तो कितना हुआ 150 में सात, 150 में 17 से गुणा होगा तो कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा 2550, लेकिन माइनस में, ठीक है, न्यूटन। तो ये घर्षण बल है जो गति के विपरीत दिशा में कार्य करता है, इसीलिए यहाँ पे माइनस दर्शाता है कि घर्षण बल है। तो ये समझ में आ गया आपको। इसके बाद प्रश्न क्रमांक 9, किसी एम द्रव्यमान की वस्तु जिसका वेग v है का संवेग क्या होगा, हमें मोमेंटम ज्ञात करना है। ठीक है, तो इसका आंसर आपको ऐसे करना है। देखिए किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को क्या कहा जाता है, संवेग यानी मोमेंटम कहा जाता है। तो इसे P द्वारा डिनोट किया जाता है, P equal to M into V. तो देखिए ऑप्शन में कौन है, ऑप्शन नंबर डी है। ठीक है, m इंटू वी द्रव्यमान इंटू वेग वो कहलाता है संवेग, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। इसके बाद देखिए 10 नंबर क्या है, हम एक लकड़ी के बॉक्स बक्से को 200 न्यूटन बल लगाकर उसे नियत वेग से फर्श पर ढकेलते हैं, बक्से पर लगने वाला घर्षण बल क्या होगा। तो हमें क्या निकालना है, घर्षण बल निकालना है, यानी एफ का मान निकालना है। काफ़ी आसान सवाल है ये। तो इसका आंसर हम ऐसे करेंगे, बक्से पर लगने वाला घर्षण बल 200 न्यूटन होगा क्योंकि यहाँ वेग नियत है। ठीक है, वेग नियत है, वेग नहीं बदल रहा, तो इसलिए बल भी नहीं बदलेगा, उसका मान कितना होगा, 200 न्यूटन ही होगा। कैसे होगा आइए समझते हैं। एफ इक्वल टू कितना होता है, एम ए होता है। तो देखिए एफ का मान कितना दिया गया है, 200 न्यूटन। तो एफ के स्थान पे हम कितना लिखेंगे, हम लिखेंगे यहाँ पे 200 न्यूटन। ठीक है, और एम एम ज्यों के त्यों और ए त्वरण शून्य होगा। किस स्थिति में शून्य होगा, जब वेग नियत होता है, वेग नहीं बदलता है तो त्वरण शून्य होता है, यानी वेग परिवर्तन की दर तो त्वरण कहलाता है, लेकिन वेग तो यहाँ परिवर्तन होता ही नहीं, इसका मतलब त्वरण शून्य है।
तो m के साथ शून्य का गुणा होगा तो कितना होगा, ये शून्य होगा। इसका मतलब क्या है, इतना ही तो आ गया, ठीक है। तो बल कितना आ गया, 200 आ गया। तो हमें यहाँ पे लिखना होगा घर्षण बल 200 न्यूटन होगा, ठीक है। इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक ग्यारह क्या है, दो वस्तुएं प्रत्येक का द्रव्यमान कितना है, 1.5 केजी है। एक ही सीधी रेखा में एक दूसरे के विपरीत दिशा में गति कर रही हैं। टकराने से पहले प्रत्येक का वेग 2.5 मीटर प्रति सेकंड है। टकराने के बाद यानी दोनों एक दूसरे से जुड़ जाती हों तब उनका सम्मिलित वेग क्या होगा, ठीक है। तो क्या समझ में आया आपको? तो यहाँ पे समझिए, दो वस्तुएं हैं, दोनों एक दूसरे के विपरीत दिशा दिशा में गति कर रही हैं और इनका द्रव्यमान m1 और इनका m2, यानी दोनों का कितना है, एक दशमलव पाँच के जी है, ठीक है। तो यहाँ एक सीधी एक दूसरे के विपरीत दिशा में गति कर रही हैं। टकराने से पहले इनका वेग कितना है, दो दशमलव पाँच, यानी दोनों का वेग कितना है, दोनों का वेग है, तो दोनों का जो वेग है you one का मान कितना है, दो दशमलव पाँच है, ठीक है। टकराने के बाद ये दोनों जुड़ जाती हैं, इनका सम्मिलित वेग क्या होगा, ठीक है, दोनों का। तो आइए इसको हल करते हैं। तो यहाँ पे समझिए, यहाँ एम वन और एम टू दोनों का द्रव्यमान कितना है, दोनों का द्रव्यमान तो वन पॉइंट फाइव के जी है। टकराने से पूर्व पहली वस्तु का वेग यू वन कितना है, देखिए यू वन दो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड और दूसरी वस्तु का यू टू उतना ही है, दो दशमलव माइनस दो दशमलव पाँच मीटर, क्योंकि विपरीत दिशा में आ रही है, ठीक है, एक ऐसे जा रही है तो एक विपरीत दिशा में आ रही है, इसके लिए यहाँ पे माइनस हो गया, ठीक है, दो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड। टकराने से पहले दोनों का संवेग कितना होता है, formula M one U one plus M two U two, हम मान रखेंगे तो देखिए मान रखने पर आएगा यहाँ पे समझिए, तो ये माइनस है, प्लस माइनस माइनस हो गए, तो ये दोनों क्या होंगे, कैंसिल आउट होगा, तो यहाँ पे शून्य बचा, ठीक है। तो टकराने के बाद द्रव्यमान यानी एम टू और एम वन, एम वन और एम टू कितना हो गए, ये तीन के जी हो गया, दोनों का one point five, one point five. टकराने के बाद संवेग P equal to M into V, M हमें अभी निकाला और वी ज्यों के त्यों तीन वी किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, ये संवेग निकल के आ गया। अब इसके बाद देखिए संवेग संरक्षण के सिद्धांत से क्या होता है, टकराने से पहले का संवेग, टकराने के बाद का संवेग। तो पहले का संवेग कितना आया हमारा जीरो, और टकराने के बाद कितना आया तीन वी आया, तो बराबर करेंगे, ये गुणा वाली संख्या बटे में आएगी, तो जीरो बटे तीन, इसका मान कितना हो गया शून्य हो गया, तो v equal to शून्य, अतः सम्मिलित वेग का मान कितना होगा शून्य हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक बारह, गति के तृतीय नियम के अनुसार जब हम किसी वस्तु को धक्का देते हैं तो वस्तु उतने ही बल से साथ हमें भी विपरीत दिशा में धक्का देती है, यानी गति के तृतीय नियम के अनुसार क्रिया प्रतिक्रिया, ठीक है, होता है। यदि वह वस्तु एक ट्रक है जो सड़क के किनारे खड़ा है, संभवतः हमारे बल, संभवतः हमारे द्वारा बल आरोपित करने पर गतिशील नहीं हो पाएगा। एक विद्यार्थी का यह सही साबित करते हुए कहता है कि दोनों बल विपरीत एवं बराबर है, जो एक दूसरे को निरस्त कर देते हैं। इस तर्क पर विचार दें और बताएं कि ट्रक गतिशील क्यों नहीं हो पाती। तो आइए इसका आंसर हम लोग करते हैं कि ट्रक आखिर गतिशील क्यों नहीं हो पाती। तो इसका आंसर आपको ऐसे करना है, ट्रक का द्रव्यमान काफ़ी अधिक होने के कारण उसका जड़त्व भी काफ़ी अधिक है, जो उसकी विराम अवस्था से गतिशील अवस्था में लाने का विरोध करती है। ठीक है, पहला कारण तो हो गया ट्रक का द्रव्यमान ज़्यादा है। दूसरा है, जब हम ट्रक को धक्का देते हैं तो हमारे द्वारा लगाया गया बल उतना ही अधिक नहीं होता, अधिक अधिक नहीं होता कि वह ट्रक के जड़त्व के बल को निरस्त कर सके और विराम की अवस्था में ही वो बना रहता है। ठीक है, और तीसरा कारण देखिए, दूसरी ओर गति के तृतीय नियम के अनुसार जब हम ट्रक को धक्का देते हैं तो ट्रक उस बल के बराबर और विपरीत दिशा में बल लगाता है। इस तरह दोनों बल एक दूसरे को निरस्त कर देते हैं और ट्रक गतिशील नहीं हो पाता। ठीक है, तो इसका मुख्य कारण है ट्रक का जड़त्व काफ़ी अधिक है और हमारे द्वारा जो लगाए गए बल है उस जड़त्व के विराम को गतिशील नहीं कर पाता है। ठीक है, तो यही आपको सारे आंसर लिख लेना है इसका। इसके बाद देखिए आगे बढ़ते हुए तेरह नंबर क्या है, 200 ग्राम द्रव्यमान की एक हॉकी की गेंद, इसका द्रव्यमान कितना है 200 ग्राम है। 10 मीटर प्रति सेकंड वेग से सीधी रेखा में चलती हुई 5 केजी द्रव्यमान की लकड़ी के गुटके से क्या करती है, संघट यानी टकराती है तथा उससे जुड़ जाती है। उसके बाद दोनों एक साथ उसी रेखा पर गति करते हैं, यानी संघट यानी टक्कर से पहले और संघट यानी टक्कर के बाद कुल संवेग की गणना करें और दोनों वस्तुओं की जुड़ी अवस्था में वेग की गणना करें। हमें संवेग निकालना है और वेग की गणना करना है। तो इस सवाल का मतलब आपको क्या समझ में आया, एक द्रव्यमान है, एक गेंद है, हॉकी गेंद, इसका द्रव्यमान इतना है और इतना मीटर प्रति सेकंड वेग से यानी 10 मीटर प्रति सेकंड वेग से सीधी रेखा में चलती है और वो एक लकड़ी के गुटके से टकरा जाती है जिसका द्रव्यमान 5 केजी है। तो टकराने के बाद जुड़ जाती है। ठीक है, तो टकराने से पहले का संवेग और टकराने के बाद का संवेग, दोनों संवेग की गणना करना है और जब वो जुड़ जाती हैं तो जुड़ी हुई अवस्था में वेग की गणना करना है। तो काफ़ी सिंपल सा सवाल है। ठीक है, आइए इसको हल काफ़ी ध्यान से आपको समझना है। देखिए पहली स्थिति क्या है, सबसे पहले दिया गया मान हॉकी के गेंद का द्रव्यमान 200 ग्राम, तो ग्राम में है तो हम केजी में बदलेंगे, 1000 से भाग देंगे 0.2 केजी। ठीक है, लकड़ी के गुटके का द्रव्यमान एम टू, ये पाँच के जी पहले से दिया गया है। ठीक है, हॉकी के गेंद का प्रारंभिक वेग you one कितना है 10 मीटर प्रति सेकंड, और लकड़ी के गुटके का वेग नहीं दिया गया है, यानी इसका प्रारंभिक वेग शून्य होगा क्योंकि नहीं दिया गया है। तो देखिए स्थिति वन में क्या है, गेंद संघट यानी टक्कर से पहले का संवेग हम निकालेंगे पी वन, ठीक है, M one U two plus M two U two. ठीक है, तो एम वन देखिए कितना है हमारा, जो मान दिए गए हैं वो सभी रखेंगे जीरो पॉइंट दो के जी। You one कितना है, तो you one देखिए दस मीटर प्रति सेकेंड ये रहा। तो ऐसे तो ये पूरा तो ये तो शून्य हो गया, पाँच में शून्य से गुणा तो शून्य हो गया। और यहाँ पे देखिए जीरो पॉइंट दो इंटू दस, पॉइंट हटेगा तो दस आ जाएगा, दस से दस कैंसिल आउट, ये दो हो गया, तो दो के जी मीटर प्रति सेकंड। ये क्या आ गया, संवेग आ गया। ठीक है, कब का संवेग है, गेंद के टक्कर से पहले का संवेग। स्थिति वन में समझ में आ गया। अब इसके बाद स्थिति दो देखिए क्या है, यहाँ पे समझिए आप। स्थिति दो, गेंद द्वारा संघट्ट यानी टक्कर के बाद का संवेग P two M one plus M two. यहाँ पे ध्यान देना है, जब वो टक्कर हो जाती है तो जो दो पिंड हैं, गेंद और, तो यहाँ पे जो दो पिंड है, गेंद और लकड़ी के गुटके, दोनों आपस में जुड़ जाते हैं। तो जुड़ने के बाद, ठीक है, टक्कर के बाद दोनों का द्रव्यमान भी जुड़ जाएगा, एम वन और एम टू हो जाएगा, एक नहीं लिया जाएगा, क्या होगा, जुड़ जाता है। तो वही बात है यहाँ पे। तो एम वी, तो एम दोनों का एम हो गया, एम वन और एम टू, ठीक है। तो देखिए गेंद का कितना है, जीरो पॉइंट दो हमने निकाला, लकड़ी के गुटके का पाँच के जी है, तो दोनों जोड़ दिया जाएगा पाँच पॉइंट दो वी के जी मीटर प्रति सेकंड। ये टक्कर के बाद का संवेग है। अब इसके बाद संवेग संरक्षण के सिद्धांत क्या कहता है, संवेग संरक्षण के सिद्धांत से टक्कर के बाद का संवेग बराबर टक्कर के पूर्व का संवेग। टक्कर के बाद का कितना आया, ये रहा, टक्कर के पूर्व कितना था, यहाँ हमारा दो आया, तो दोनों हम इक्वल कर देते हैं और यहाँ से वी भी आसानी से निकल जाएगा। तो ये गुणा में है तो गुणा वाली संख्या उस तरफ जाएगी तो भाग में आ जाएगी, ठीक है। पॉइंट हटेगा तो ऊपर दस होगा, ठीक है। तो देखिए, तो यहाँ पे हम कैंसिल आउट कराएंगे तो यहाँ पे देखिए दस दूनी बीस हो गया, यानी बीस बटे बावन, तो तेरह चौक बावन हो गया और पंचौक बीस हो गया, तो पाँच बटे तेरह मीटर प्रति सेकंड इसका वेग हो गया। और ये आपका बाद संवेग निकल के आया कितना, पाँच पॉइंट दो वी किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, ये दो इसका आंसर हो गया। तो समझ में आ गया आपको ये। इसके बाद आगे बढ़ते हुए चौदह नंबर देखिए, दस ग्राम द्रव्यमान की एक गोली सीधी रेखा पर 150 मीटर प्रति सेकंड वेग से चलकर एक लकड़ी के गुटके से टकराती है और 0.03 सेकंड के बाद रुक जाती है। गोली लकड़ी को कितनी दूर तक भेदेगी? लकड़ी के गुटके द्वारा गोली पर लगाए गए बल के परिणाम की गणना करें। तो हमें इस सवाल में क्या ज्ञात करना है, हमें ये ज्ञात करना है कि जो वो जो गोली है लकड़ी के गुटके में टकराती है और उसमें धंस जाती है, तो धंसने के बाद यानी उसकी दूरी ज्ञात करना है, ठीक है, कितनी दूरी तक भेदेगी, यानी हमें एस का मान ज्ञात करना है, ठीक है। और लकड़ी के गुटके द्वारा गोली पर लगाए गए बल का परिमाण ज्ञात करना है, यानी एफ पी ज्ञात करना है, ठीक है। तो जो मान दिए गए हैं पहले हम लोग यहाँ पे नोट डाउन कर लेते हैं।
और यहाँ पे आपको समझना भी है प्रत्येक स्टेप को। देखिए दिया गया मान, गोली का द्रव्यमान m इक्वल टू कितना, 10 ग्राम, तो ग्राम में है तो हम केजी में बदलेंगे, 1000 से भाग देंगे, ठीक है। जीरो से जीरो कैंसिल आउट, ऊपर वन बचा तो ऊपर यानी दो जीरो ऊपर चला जाएगा, दशमलव यानी दो स्थान पर दशमलव, zero point zero one K G, K G में आ गया। गोली का प्रारंभिक वेग, गोली का प्रारंभिक वेग देखिए यहाँ पे 150 मीटर प्रति सेकंड, यू वन हो गया ये, ठीक है, यू हो गया। समय कितना है, भेदने में समय लगता है जीरो पॉइंट जीरो तीन सेकेंड लगता है। अंतिम वेग नहीं दिया गया है यानी रुक जाती है भेदने के बाद, इसका मतलब अंतिम वेग शून्य हो गया मीटर प्रति सेकंड। रुकने के बाद यहाँ पे रुकने की बात की गई है यानी अंतिम वेग शून्य हो गया। तो गति के प्रथम समीकरण से हम यहाँ पे प्रयोग करेंगे। क्यों प्रथम समीकरण को ही प्रयोग किया जाए, क्योंकि यहाँ पे v का मान है, u का मान है, t का मान है, हम a निकालेंगे। अब दूसरा कोई प्रयोग करें तो हमें s चाहिए यहाँ पर, और यहाँ पर भी s चाहिए जो हमारे पास बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए यहाँ पे गति के प्रथम समीकरण का हम प्रयोग करेंगे v equal to U plus A T. तो इतना तो आपको समझ में आ गया। देखिए v equal to U plus A T, v का मान अंतिम वेग तो कितना है, शून्य है, u प्रारंभिक वेग कितना है, गोली का प्रारंभिक वेग 150 है, a तो हमें निकालना है इंटू जीरो पॉइंट जीरो तीन। तो a क्यों निकाला जाए, a क्यों निकाला जाए, a निकालना जाए तो a हमें निकालने की ज़रूरत पड़ेगी s निकालने के लिए और बल निकालने के लिए, ठीक है। तो देखिए तो इतना तो आपको समझ में आ गया, ये मान हमने रखा और यहाँ पे जीरो है, 150 को हम इस तरफ लाए, ये प्लस में है तो माइनस में आ गया, इक्वल टू, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये पूरा गुणा होगा तो जीरो पॉइंट जीरो तीन ए होगा, और यहाँ से हम ए निकालेंगे, ये भाग ये गुणा में है, गुणा वाली संख्या का पक्षांतर भाग में हो जाता है, तो ये आ गया इस तरह भाग में, ठीक है। तो माइनस एक सौ पचास बटे जीरो पॉइंट जीरो तीन, पॉइंट हटा तो पॉइंट हटने से क्या होगा, ऊपर चला जाएगा दो जीरो, यहाँ पे माइनस पंद्रह, यहाँ पे माइनस एक सौ पचास है तो दो जीरो एक और हो गया और नीचे तीन बचा बटे में तीन, तो कैंसिल आउट होगा पाँच हज़ार से, पाँच तिहाई पंद्रह यानी पाँच हज़ार से कैंसिल आउट होगा तो माइनस का पाँच हज़ार मीटर प्रति सेकंड। ये क्या निकल के आ गया, द्वारा निकल के आ गया कितना, माइनस एक पाँच हज़ार मीटर प्रति सेकंड द्वारा निकल के आ गया। अब इसके बाद गोली द्वारा भेदने में तय की गई दूरी, अब एस निकालेंगे तो न्यूटन के गति के दूसरे समीकरण हम यहाँ पे प्रयोग करेंगे, तो गति का तीसरा समीकरण हम यहाँ पे प्रयोग करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे इस तीसरे समीकरण को प्रयोग करेंगे और यहाँ से हम एस का मान निकालेंगे आसानी से। तो आइए मान रखते हैं, वी स्क्वायर अंतिम वेग कितना है, अंतिम वेग तो शून्य है, शून्य का स्क्वायर हो गया। यू स्क्वायर प्रारंभिक वेग कितना है गोली का, गोली का प्रारंभिक वेग 150 है, इक्वल टू 150 का स्क्वायर प्लस दो ए तो हमें अभी निकाला, माइनस का पाँच हज़ार, ब्रैकेट बंद कर देते हैं क्योंकि माइनस है, और एस तो हमें निकालना है, तो जीरो का स्क्वायर होगा तो इसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और 150 का स्क्वायर हम करेंगे तो कितना आ जाएगा, 150 का आ जाएगा बाईस पचास, है बाईस पाँच सौ, ठीक है। तो इसके बाद देखिए प्लस पाँच हज़ार इंटू दो कितना हो गए, दस हज़ार, लेकिन माइनस का दस हज़ार होगा, और ये एस हो गया गुणा में। इतना समझ में आ गया। तो आइए इसको व्यवस्थित कर देते हैं हम लोग। यहाँ पे बाईस पाँच सौ प्लस माइनस कितने हो गए, माइनस हो गए, कितना हुआ दस हज़ार, दस हज़ार एस इक्वल टू जीरो है, यहाँ पे जीरो है। तो ये बाईस पाँच सौ का हम उस तरफ भेज देते हैं तो ये माइनस में आ गया, माइनस में आ जाएगा तो माइनस का बाईस पाँच सौ, और यहाँ कितना बचा माइनस का दस हज़ार एस, ठीक है। तो इस माइनस दस हज़ार को हम उस तरफ भेज देते हैं, गुणा वाली संख्या उस तरफ जाएगी तो भाग में आ जाएगी। तो यहाँ पे है माइनस का बाईस पाँच सौ बटे ये माइनस में आ गया माइनस का दस हज़ार, यहाँ पे एस, माइनस से minus cancel out, double zero cancel out, नीचे बचा ऊपर दो सौ पच्चीस बटे सौ, तो ये अब भाग देंगे तो भाग तो भाग लगाएंगे तो पॉइंट दो पॉइंट यानी दो स्थान पे जीरो आगे आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा। तो आपका हो गया एस इक्वल टू ऐसे, एस इक्वल टू, ठीक है। तो यहाँ पे पॉइंट हम लगाएंगे दो दशमलव दो पाँच, ये मीटर आ गई, क्या है ये दूरी है, तो इतनी दूरी तक गोली भेजेगी लकड़ी के गुटके में, ठीक है। अब इसके बाद हमें क्या ज्ञात करना है, लकड़ी के गुटके द्वारा गोली पर लगाए गए बल के परिमाण की ज्ञात गणना करना है। तो हमें बल निकालना है, तो एफ निकालना है, तो एम इंटू ए। तो पहले आपको ये बात लिखनी है यहाँ पे, लकड़ी के गुटके द्वारा गोली पे लगाए गए बल का परिमाण, ठीक है, equal to F equal to M into A. F M का मान कितना है, तो द्रव्यमान देखिए, तो गोली का द्रव्यमान देखिए, हम ये पूरा ले लेते हैं, ठीक है, हम ग्राम में ही रखते हैं, कितना है दस बटे एक हज़ार, आप इसे ये भी लिख सकते हैं, ठीक है, वही बात हो गई। तो हम लिखेंगे दस बटे एक हज़ार। ए का मान कितना, तो ए का मान कितना है, तो देखिए ए का मान हमने निकाला है माइनस का पाँच हज़ार, तो माइनस का पाँच हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे समझिए तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल आउट, तो ऊपर कितना बचा दस माइनस का पाँच गुणा होगा तो माइनस का पचास, और बटे में ये और बटे में वन, तो ये कितना होगा, तो माइनस का पचास ही होगा, ये न्यूटन, ठीक है, ऐसे।
तो आप यहाँ से माइनस हटा भी सकते हैं, ये त्वरण अवमंदन सिर्फ दिखाता है तो माइनस आप हटा भी सकते हैं। तो सिंपल सा, तो इस तरीके से आंसर आपका आ गया पचास न्यूटन। इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक पंद्रह, एक वस्तु जिसका द्रव्यमान एक केजी है, ठीक है, ये पहले से केजी में दिया गया है, दस मीटर प्रति सेकंड के वेग से एक सीधी रेखा पर चलते हुए विरामावस्था में रखे पाँच केजी द्रव्यमान के एक लकड़ी के गुटके से टकराती है वो वस्तु, ठीक है, और उसके बाद दोनों साथ साथ उसी सीधी रेखा में गति करने लगते हैं। टकराने के बाद तो संघट्ट से पहले यानी टकराने से पहले तथा बाद में कुल संवेग की गणना करना है और आपस में जुड़े हुए संयोजन वेग की गणना करना है। तो हमें क्या निकालना है, टकराने के बाद कुल संवेग की गणना और इसके बाद वेग की गणना करना है, ठीक है। तो चलिए इसको हल करते हैं। तो काफ़ी ध्यान से समझना है। सबसे पहले दिया गया मान देखिए, वस्तु का द्रव्यमान कितना है, एक के जी है, और वस्तु का प्रारंभिक वेग you one कितना है, दस मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रही है। लकड़ी के गुटके का प्रारंभिक वेग कितना है, तो वो शून्य है, वो शून्य मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। स्थिति वन देखिए, टक्कर से पहले का संवेग P M one U one plus M two U two, M one कितना है, पहले का द्रव्यमान एक के जी, you one कितना है इसका दस है प्रारंभिक वेग, प्लस इसका द्रव्यमान लकड़ी के, तो इसका होगा पाँच के जी और इसका प्रारंभिक वेग शून्य होगा। तो ये पूरा क्या हो गया, ये शून्य हो गया, ठीक है। और वन इंटू टेन यानी दस किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, ये क्या हो गया, संवेग हो गया, टक्कर से पहले का संवेग। अब स्थिति दो में टक्कर के बाद का संवेग, क्योंकि यहाँ पे द्रव्यमान जुड़ गए हैं तो संवेग निकलेगा सीधे सीधे एम इंटू we. तो दोनों का, क्योंकि यहाँ पे कहा गया है टक्कर के बाद, टक्कर के बाद दोनों साथ साथ चलते हैं, तो इसका मतलब दोनों का द्रव्यमान एक ही लिया जाएगा जोड़कर। तो M one plus M two into V, तो लकड़ी के एक और तो वस्तु का वन द्रव्यमान है वन के जी और लकड़ी के गुटके का पाँच, तो छः वी, ठीक है, ये वेग हो गया, तो छः, छः वी किलोग्राम, ठीक है, मीटर प्रति सेकंड, ये इसका दूसरा संवेग हो गया। तो कुल संवेग संरक्षण के नियम से देखिए क्या होगा, तो संवेग संरक्षण के नियम से कुल संवेग टक्कर के बाद का टक्कर के पहले का, तो टक्कर के बाद का ये रहा सिक्स we और टक्कर के पहले का के पहले का दस के जी। तो यहाँ से वी हम निकालेंगे गुणा वाली संख्या भाग में दस बटे सिक्स, तो भाग करेंगे आएगा one point six seven metre प्रति सेकंड। ये क्या हो गया, ये वेग निकल के आ गया। तो हमें वेग निकालना था, ठीक है, और पहले का संवेग बाद का बाद का संवेग और पहले का संवेग और ये इसका वेग निकल के आ गया, ठीक है। तो ये समाप्त होता है। इसके बाद सोलह नंबर देखिए, सौ के जी द्रव्यमान की एक वस्तु, इस एक वस्तु है जिसका द्रव्यमान कितना है, सौ के जी है। एक वेग एक वस्तु का वेग समान त्वरण से चलते हुए छः सेकंड में पाँच मीटर प्रति सेकंड से आठ मीटर प्रति सेकंड हो जाता है, ठीक है। तो वस्तु के पहले और बाद में संवेग की गणना हमें करना है, टक्कर से पहले और टक्कर के बाद में, और बल के परिमाण का भी गणना करना है, ठीक है, जो उस वस्तु पे आरोपित है। तो तीन चीज़ें निकालना है, टक्कर के पहले और बाद का संवेग और बल का यानी बल निकालना है, ठीक है, बल का परिमाण। तो पहले क्या करेंगे, दिया गया मान हम नोट डाउन करते हैं। तो काफ़ी ध्यान से समझना है। वस्तु का द्रव्यमान कितना है, सौ के जी है। समय कितना है, टी छः सेकेंड है। प्रारंभिक वेग जीवन कितना है, पाँच मीटर प्रति सेकंड। अंतिम वेग कितना है, तो आठ मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। तो इसके बाद वस्तु का प्रारंभिक संवेग एम इंटू यू, तो कितना है सौ और प्रारंभिक कितना है पाँच है, तो पाँच के जी। टक्कर से पहले का आ गया एक पाँच के जी मीटर प्रति सेकंड संवेग हो गया, और अंतिम कितना हो गया M two M into V, तो सौ इंटू ये आठ हो गया, तो आठ सौ के जी, ठीक है। तो ये दोनों तो निकल गए, पहले और बाद का संवेग गणना हो गया। अब हमें बल निकालना है, तो बल का फॉर्मूला होता है F into M into A. तो एम त्वरण पहले ज्ञात करना होगा, तो एम तो है ही लेकिन त्वरण नहीं है, तो बल के परिमाण के लिए त्वरण निकालेंगे गति के प्रथम समीकरण से, v equal to U plus A T. V का मान अंतिम कितना है, आठ है, यू पाँच है यहाँ पे, और ए तो निकालना है, समय छः सेकेंड है, ठीक है। तो पाँच को हम इस तरफ, पाँच को इस तरफ लाएंगे तो प्लस का माइनस में हो जाएगा, आठ में से पाँच गए तो तीन हो गया, और यहाँ पे सिक्स है, ए बटे में है तो इस तरफ भाग में आ जाएगा, सिक्स यहाँ पे थ्री बाई सिक्स यानी तीन दूनी छः, वन बाई दो हो गया। ए का मान कितना आ गया, जीरो पॉइंट फाइव मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ये त्वरण निकल के आ गया। अब इसके बाद बल का परिमाण हम निकालेंगे, क्या होता है, F equal to M into A. M कितना है, द्रव्यमान सौ के जी है, और अभी हम त्वरण निकाला जीरो पॉइंट फाइव, तो पॉइंट हटा तो ये बटे में दस आ गया, दस से सौ के दस बार में कैंसिल आउट, दस पचे पचास न्यूटन आ गया इसका बल का परिमाण। उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया। इसके बाद आगे बढ़ते हुए सत्रह नंबर देखिए, अख्तर, किरण और राहुल किसी राजमार्ग पर बहुत तीव्र गति से चलती हुई कार में सवार हैं। अचानक उड़ता हुआ कोई कीड़ा कार के सामने शीशे से आ टकराता है और शीशे से चिपक गया। तो यहाँ पे देखिए कथन प्रारंभ होता है, अख्तर और किरण इस स्थिति पर विवाद करते हैं, ये ठीक है, किस कौन सी स्थिति पर, उड़ता हुआ कीड़ा जब कार के शीशे से टकराया वो मर गया, तो उस स्थिति को देखकर जो कार में बैठे लोग थे अख्तर और किरण ने क्या विवाद किया। किरण का मानना है कि कीड़े का संवेग परिवर्तन जो परिणाम है कार के संवेग परिवर्तन के परिणाम के क्या है, अपेक्षा अधिक है। किसका अधिक है, कीड़े का अधिक है, क्योंकि कीड़े वेग में परिवर्तन का मान कार के वेग के परिवर्तन के मान, मान से बहुत अधिक है, ठीक है। तो अख्तर ने क्या कहा, तो ये विचार था किरण का। अब इसके बाद अख्तर ने क्या कहा देखिए, अख्तर ने कहा कि चूंकि कार का वेग बहुत अधिक था अतः कार के कीड़े पर बहुत अधिक बल लगाया गया, जिसके कारण कीड़े की मौत हो गई। अब इसके बाद तीसरे व्यक्ति राहुल ने क्या कहा, एक नया तर्क दिया कि कार और कीड़े का समान बल लगा और दोनों में संवेग परिवर्तन बराबर परिवर्तन हुआ। तो इन विचारों पर प्रतिक्रिया हमें देना है। तो तीनों व्यक्ति के जो विचार है, कौन से उचित विचार है, सही है, वो हमें देना है। तो यहाँ पे राहुल ने जो विचार दिया है संवेग संरक्षण के सिद्धांत के अनुसार राहुल का विचार बिल्कुल ठीक है, क्योंकि टक्कर के दौरान कुल संवेग संरक्षित रहता है, दोनों अर्थात कीड़े और कार के संवेग में समान परिवर्तन होगा। यहाँ कीड़े का भार कम है अतः वेग में अधिक परिवर्तन होगा, जबकि कार का द्रव्यमान अधिक होने से गति परिवर्तन नगण्य होगी और कार की गति में परिवर्तन भी दिखाई नहीं देगा। ठीक है, तो यही इसका आंसर हो जाता है, यानी राहुल का कथन बिल्कुल सही है। इसके बाद इस सेशन का आखिरी सवाल देखिए अठारह नंबर, एक दस के जी द्रव्यमान की घंटी अस्सी सेंटीमीटर की ऊंचाई से फर्श पर गिरी। ठीक है, इतनी भार की घंटी और इतनी ऊंचाई दस सेंटीमीटर की ऊंचाई के फर्श पर गिरी। इस अवस्था में घंटी द्वारा फर्श पर स्थानांतरित संवेग के मान की गणना हमें करना है और परिकलन में सरलता है तो नीचे दिए गए डिश त्वरण का मान हमें यहाँ पे लेना है। हमें क्या निकालना है, संवेग का मान निकालना है और त्वरण यहाँ पे दिया गया है। आइए इसको हल करते हैं। तो यहाँ पे समझिए आप, दिया गया मान घंटी का द्रव्यमान है दस के जी और यहाँ पे ऊंचाई कितनी है अस्सी सेंटीमीटर, तो हम इस मीटर में बदलते हैं, सौ से भाग करके मीटर में हो गया। तो त्वरण दिया गया है दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ठीक है, गिरती है यानी प्रारंभिक वेग की शून्य है और अंतिम वेग हम भी हमें ज्ञात करना है। तो गति के तृतीय समीकरण से v square equal to U square plus दो ए एस, तो मान रखेंगे वी स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू यू प्रारंभिक वेग शून्य है, शून्य स्क्वायर प्लस दो ए त्वरण है दस और ये कितना है विस्थापन यानी दूरी है अस्सी बटे सौ, ये रहा मीटर में। ठीक है, अब यहाँ से दस से दस, ये देखिए जीरो से जीरो कैंसिल आउट, दस से दस कैंसिल आउट, ऊपर कितना बचा दो और आठ यानी सोलह हो गए। तो वर्ग का पक्षांतर वर्गमूल हो गया। ठीक है, तो वर्ग हटा यानी चार हो गया, इसका वर्गमूल चार, तो वेग निकल गया अंतिम वेग चार मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, अब इसके बाद देखिए क्या है, फर्श पर टकराते समय घंटी का संवेग हमें ज्ञात करना है, तो P equal to M into V momentum, तो भार कितना है दस के जी और अभी हमने निकाला v चार यानी चालीस के जी प्रति मीटर सेकंड। ठीक है, तो ये संवेग की गणना हो चुकी है। तो उम्मीद करता हूँ सारे सवाल आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ गए होंगे।